स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel Ranka English पे। आज हम लोग हिंदी टू इंग्लिश ट्रांसलेशन में काफ़ी सिंपल सेंटेंसेस जानेंगे, जैसे कि present continuous tense related sentences को। जैसे कि पहला एग्जांपल ले लेते हैं कि मैं किताब पढ़ रहा हूँ। रहा हूँ, रही हूँ होता है तो सभी को पता है कि ये कंटिन्यूअस टेंस है, तो इसका स्ट्रक्चर होता है subject plus am is are, जो कि हेल्पिंग वर्ब्स हैं, एम इज आर, ठीक है। ये तीनों डिपेंड करते हैं आपके सब्जेक्ट पे कि आपका सब्जेक्ट क्या है। उसके बाद वर्ब I N G use करेंगे, यानी कि वर्ब का फोर्थ फॉर्म। फिर आप ऑब्जेक्ट दे सकते हैं अगर ऑब्जेक्ट है, ठीक है। तो हम लोग इसको समझते हैं एग्जाम्पल से। मैं किताब पढ़ रहा हूँ, मैं यानी आई, ठीक है, तो आई के साथ हमेशा एम का यूज करेंगे, ठीक है। पढ़ना एक यहाँ पे वर्ब है, तो वर्ब का अर्थ होता है क्रिया, तो वर्ब रीड है तो उसके साथ I N G use करेंगे, रीडिंग। तो ये है वर्ब फोर आपका, I am reading a book, एक किताब, तो ऑब्जेक्ट आ गया यहाँ पे। I am reading a book, मैं किताब, सॉरी मैं किताब पढ़ रहा हूँ, I am reading a book. और नेक्स्ट एग्जाम्पल सेम इसी तरह से समझेंगे, जैसे कि वह स्कूल जा रही है, ठीक है, वह जा रही तो एक लड़की है तो उसके लिए सी का यूज करेंगे। अगर कोई लड़का होता है इसके जगह पे, वह स्कूल जा रहा है होता है यहाँ पे, तो ही का यूज करते हैं, बस इतना ही अंतर है। तो सी इज, अब सी है तो उसके साथ इज का यूज करेंगे हेल्पिंग वर्ब में। थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर के साथ इज का यूज करते हैं। थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर क्या है, तो वही सी, ही, यही, इट, कोई एक नाम हो गया जैसे राम, श्याम, एक ही नाम होना चाहिए, एंड करके अगर जोड़ कर उसको दो कर दो जैसे राम एंड श्याम, तो वो फिर प्लूरल हो जाएगा, तो आर का यूज करेंगे, ठीक है, उस सेंस में। लेकिन यहाँ पे हम लोग इज का यूज करेंगे, she is going to school. और नेक्स्ट, हम यानी कि वी फिल्म देख रहे हैं, तो हम यानी वी, वी के साथ आर का यूज करेंगे। वॉच मतलब देखना, तो verb four watching a movie, यानी कि हम फिल्म देख रहे हैं, we are watching a movie, ठीक है। नेक्स्ट एग्जाम्पल, तुम गाना गा रहे हो, तो इसको हम लोग कैसे बोल सकते हैं? तुम यानी यू, यू के साथ आर का यूज करेंगे। सिंग मतलब गाना, सिंगिंग यानी गा रहे हो, तो क्या गा रहे हो, गाना, तो सॉन्ग, ठीक है। इन दोनों सिंग और सॉन्ग में अंतर है। सिंग मतलब गाना, कोई भी गाना है, ठीक है, आप गा नहीं रहे हो, ये कोई गाना है, तो आप उसको गा रहे हो तो सिंग बोलेंगे। सिंग जब आप अपने मुंह से खुद गा रहे हो तो उसको गाना बोलते हैं। ये सॉन्ग यानी कि ये अलग गाना जो आप सुनते हो वो सॉन्ग है। तो you are singing a song यानी कि तुम गाना गा रहे हो, ठीक है। मैं गाना गा रहा हूँ तो I am singing a song, बस यहाँ पे चेंज करना। वह गाना गा रही है तो she is singing a song, बस यही शुरू में चेंज करके आप चेंज कर सकते हो, अलग सेंटेंस बना सकते हो, इसका मतलब ही अलग हो जाएगा। और नेक्स्ट, मैं नहा रहा हूँ, तो I am taking a shower, I am taking a bath, तो आप ऐसे बोल सकते हो I am taking bath, ऐसे इस तरह से आप सेंटेंस बना सकते हो, I am taking a shower.
मैं नहा रहा हूँ, वह नहा रहा तो he is taking a shower, ऐसे आप बोल सकते हो। ही ई आई के जगह पे ही कर दोगे तो इसका ऊपर भी मतलब चेंज हो जाएगा, मैं के जगह पे वह हो जाएगा, ठीक है। तो वह नहा रहा है, काफ़ी सिंपल होता है अगर आप समझ पाएँ तो। I am taking a shower. और नेक्स्ट एग्जाम्पल है हमारा, वह खाना बना रही है। वह खाना बना रही है यानी कि सी, यानी वो एक लड़की है तो शी is cook मतलब खाना बनाना, पकाना, ठीक है। कुकिंग यानी बना रही है, फूड यानी कि खाना, तो वह खाना बना रही है यानी शी इज कुकिंग फूड, वह खाना बना रही है, शी इज कुकिंग फूड. हम खेल रहे हैं, हम, हम यानी कि वी, वी के साथ आर का यूज करेंगे। प्ले मतलब खेलना, आई एन जी यानी प्लेइंग, वी आर प्लेइंग। यहाँ पे आप ऑब्जेक्ट नहीं देखेंगे तो इसलिए कहीं कहीं ऑब्जेक्ट नहीं होता है, रूल के अनुसार जरूरी नहीं है कि ऑब्जेक्ट हो ही, जरूरी नहीं है। सब्जेक्ट इज एम आर फिर वर्ब फोर, इतने यूज करके भी आप सेंटेंस बना सकते हो। नेक्स्ट, वह अपनी माँ से बात कर रहा है। वह यानी ही, यानी वह इज, ही के साथ इज का यूज करेंगे। टॉक मतलब बात करना, I N G verb four. To his mother यानी अपनी माँ से बात कर रहा तो he is talking to his mother, his यानी अपनी, ठीक है, मदर यानी माँ, he is talking to his mother, वह अपनी माँ से बात कर रहा है। हाँ, नेक्स्ट एग्जाम्पल, तुम पढ़ाई कर रहे हो, तुम यानी यू आर, स्टडी मतलब पढ़ना, स्टडिंग यानी पढ़ रहा हो, ठीक है, तो यू आर स्टडिंग, तुम पढ़ रहे हो, ऐसे बोल सकते हैं। मैं कुछ लिख रहा हूँ, मैं, तो ऐसे हम लोग बोलेंगे आई यानी मैं, आई के साथ एम का यूज हेल्पिंग वर्ब के रूप में, राइट यानी लिखना, तो राइटिंग लिख रहा, समथिंग यानी कुछ, आई एम राइटिंग समथिंग, मैं कुछ लिख रहा हूँ, ठीक है। नेक्स्ट, वह अपनी किताब पढ़ रही है, वह यानी she is reading her book, वह अपनी किताब पढ़ रही है। नेक्स्ट एग्जाम्पल, हम बाहर जा रहे हैं, हम यानी वी, वी के साथ आर का यूज करेंगे। गो मतलब जाना, गोइंग यानी जा रहे हैं, आउटसाइड यानी बाहर। जैसे we subject है, आर हेल्पिंग वर्ब, आर को बोल सकते हैं हेल्पिंग वर्ब, ठीक है। गोइंग को वर्ब फोर, आउटसाइड यानी ये ऑब्जेक्ट, ठीक है। तो वी आर गोइंग आउटसाइड, हम लोग या हम बाहर जा रहे हैं, ऐसे बोलेंगे। तुम हंस रहे हो, तुम, तो यू यानी तुम, हंसना यानी लाफ। तो सबसे पहले हिंदी के अनुसार इंग्लिश में नहीं लिखते हैं, ठीक है, इसका रूल है। यू के बाद उसका हम लोग हेल्पिंग वर्ब यूज करेंगे, यू आर लाफिंग, तुम हंस रहे हो, हंसना यहाँ है लाफ यानी हंसना, ठीक है। यू आर लाफिंग यानी कि तुम हंस रहे हो। नेक्स्ट, और मैं संगीत सुन रहा हूँ, I am listening to music, मैं संगीत सुन रहा हूँ। आई यानी मैं, एम यानी हूँ, लिसन यानी सुनना, लिसनिंग सुन रहा हूँ, टू म्यूजिक संगीत। नेक्स्ट, वह काम कर रही है, और सी यानी वह, इज यानी है, वर्क मतलब काम करना, वर्किंग काम कर रही है, तो शी इज़ वर्किंग, वह काम कर रही है। अगर सी की जगह ही कर दो तो वह काम कर रहा है, ठीक है, वह एक लड़का हो जाएगा कि वह एक लड़का है तो वह काम कर रहा है ऐसे, वह लड़की है तो शी इज़ वर्किंग. यहाँ भी आप देखोगे सब्जेक्ट है, हेल्पिंग वर्ब है और वर्ब फोर, ऑब्जेक्ट नहीं है, तो सेंटेंस छोटे भी हो सकते हैं। और नेक्स्ट, हम आपस में बात कर रहे हैं, we are talking to each other. Each other यानी आपस में एक दूसरे से, वी आर यानी हम, सॉरी वी यानी हम या हम लोग भी बोल सकते हैं, आर यानी है, हेल्पिंग वर्ब, टॉक यानी बात करना, टॉकिंग यानी बात कर रहे हैं, तो we are talking to each other, हम आपस में बात कर रहे हैं या हम लोग आपस में बात कर रहे हैं। नेक्स्ट, वह दौड़ रहा है, ही इज रनिंग। ही यानी वह, इज यानी है, रन यानी दौड़ना, रनिंग दौड़ रहा है, तो ही इज रनिंग. मैं नया खाना बना रहा हूँ, हाँ, I am making new food, मैं नया खाना बना, न्यू यानी नया, फूड यानी खाना, मैक मतलब बनाना, मेकिंग बना रहा है, I am making new food, मैं नया खाना बना रहा हूँ। हाँ, नेक्स्ट, तुम फोन पर बात कर रहे हो, you are talking on the phone. Next example, वह अपनी बागवानी कर रही है, शी इज डू मतलब करना, डूइंग यानी शी इज डूइंग, वह कर रही, हर यानी अपनी, गार्डनिंग यानी कि बागवानी करना। अगर आपको ऐसे वीडियोस अच्छे लगते हो तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, Ranka English को। जय हिंद, जरूर लेके कमेंट बॉक्स में।